व्यक्ति कौन है? गुरु। श्रोत्रियम, वो शास्त्र को जाने। ऐसा नहीं कपोल काल्पित धारणाओं को प्रस्तुत करें, मुझे लगता है ऐसे, मुझे लगता है वैसे। नाम सदगुरु रखने से कोई सदगुरु नहीं होता। वास्तविक सदगुरु गुणों से होता है। कितने बार व्यक्ति शास्त्रों का प्रमाण दे, इससे पता चलता है। आजकल के काल में कई ऐसे गुरु हैं, जथ मत तथ पथ। उनको कोई भी प्रश्न पूछो पहले हंसेंगे और फिर यहाँ वहाँ घुमाएँगे, प्रश्न के अलावा बाकी सब बोलेंगे। पूर्ण रूप से इतना भ्रमित करेंगे व्यक्ति को, व्यक्ति भूल जाए कि मैं कौन सा प्रश्न पूछा। और जब व्यक्ति जब भूल जाए तब लगता है हाँ हाँ वाह वाह वाह, ये जो बोल रहे हैं ये उत्तर मुझे समझ नहीं आ रहा है, मतलब इतने ऊँचे गुरु हैं ये। ये सब घोर कलयुग का प्रतीक है, विशेष लक्षण है। प्रभुपाद जी कहते हैं बारहवें स्कंद भागवत में, जो प्रभुपाद जी तो टीका लिख नहीं पाए पर कथाओं के माध्यम से, कि कली काल का मुख्य लक्षण यही है कि जो गुरु रूप बैठे हैं वो गुरु नहीं गोरू हैं, गधे हैं। शास्त्र के अलावा बाकी सब बोलेंगे। गुरु का अर्थ है केवल शास्त्र बोले, ये नहीं कि ये बात करे कि प्रधानमंत्री को क्या करना चाहिए, सचिन तेंदुलकर को कौन सा शॉट मारना चाहिए। आजकल के गुरु यही है, बस कुछ भी प्रश्न पूछो चार चार पांच पांच घंटे टाइम पास करते हैं। श्रोत्रियम, गुरु वो हो जो शास्त्र को अंदर बाहर दाएँ बाएँ हर पक्ष से जाने, और केवल ज्ञान नहीं, श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम, ज्ञान हो सिर का, विज्ञान हो साक्षात्कार हो हृदय का, दोनों होना चाहिए। वो व्यक्ति जो कह रहा है उसको अनुभव किए हो। जहाँ ना।